और तो और अपने इलेक्शन के एफिडेविट तक में आपने ये खुलासा नहीं किया कि आप यंग इंडिया के डायरेक्टर हैं और स्टेक होल्डर हैं। क्यों? क्या छिपाना चाहते थे आप? और ये इनकम टैक्स की नोटिस पब्लिक डोमेन में है। किस प्रकार से 68 लाख बताया गया था, बाद में 154 लाख का, 154 करोड़ का आपके ऊपर इनकम टैक्स स्लैप किया गया। इस पूरे विषय को लेकर भी आप कोर्ट में गए थे। Congress party lower court, high court और सुप्रीम कोर्ट में गई थी कि ये इनकम टैक्स वाला केस भी क्लोजर होना चाहिए। 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने भी मना कर दिया कि नहीं, इसमें कोई रिलीफ नहीं मिलेगा, आपको केस लड़ना पड़ेगा। And today you are facing the law of the country. आप कोर्ट जा चुके हैं, इसीलिए आप कोर्ट नहीं जा रहे हैं। अब दिल्ली हाई कोर्ट ने क्या ऑर्डर दिया, that was quite incriminating. मैं कुछ पंक्तियाँ इसमें तो पूरा का पूरा पढ़ने से समय भी नहीं होगा और हर जगह आपके विषय में लिखा हुआ है, मगर वैसे दिल्ली हाई कोर्ट में एक्यूज नंबर वन सोनिया गांधी और एक्यूज नंबर टू राहुल गांधी है। उनके विषय में क्या कहा गया, कोर्ट ने क्या कहा, पैराग्राफ नंबर 39 मैं दिखा रहा हूं, पैराग्राफ नंबर 39 मैं चिन्हित करके लाया हूं, पढ़ूँगा आज आपके सामने। After having considered the entire case in its proper perspective, this court finds no hesitation to put it on record that the modus operandi adopted by the petitioners in taking control of Associated Journal Limited via special purpose vehicle, that is Young India, particularly when the main persons in the Congress party AJL and YI are the same, evidences as criminal intent, whether it is cheating, criminal misappropriation or criminal breach of trust is not required to be spelt out at this nascent stage. In any case, by no stretch of imagination, it can be said that no case of summoning the petitioners as accused in the complaint is question in question is made out. आप सोचिए जरा, इसमें आगे ये भी कहती है, gravity of the allegations leveled against the petitioners has a fraudulent flavor involving a national political party, and so serious imputations smacking of criminality leveled against politician need to be properly looked into. ये व्यू Congress पार्टी ने दिया था, उसके जवाब में कोर्ट ने यह सब कहा कि नहीं, मिसअप्रोप्रिएशन है, चीटिंग है, इसलिए समनिंग होगा। जिस प्रकार से कोर्ट ने पूरे विषय में एक्यूज नंबर वन और एक्यूज नंबर टू को इंप्लीकेट किया है और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है ट्रायल फेस करना पड़ेगा, यह विषय बड़ा गंभीर है। और मैं आपको बताना चाहूँगा, इस पूरे मामले में दो कंप्लेनेंट जिन्होंने चिट्ठी भी लिखा था, जस्टिस काटजू और श्री शांति भूषण जी, शांति भूषण जी फॉर्मर लॉ मिनिस्टर रहे हैं। जस्टिस काटजू और शांति भूषण जी दोनों ही स्टेक होल्डर रहे हैं National Herald में।
और उन्होंने कहा कि हम शेयर होल्डर हैं, मगर इस पूरे शेयर को जब यंग इंडिया को दिया गया तो एक भी शेयर होल्डर्स की मीटिंग नहीं बुलाई गई, शेयर होल्डर्स के साथ कोई बात नहीं की गई, बिना हमारे जाने हमारे शेयर को ट्रांसफर कर दिया गया। और इस सारे शेयर, और ये शेयर का मतलब क्या होता है? शेयर का मतलब होता है ये सारी प्रॉपर्टी जो देश के मुख्य मुख्य राजधानियों में है, भोपाल में है, लखनऊ में है, दिल्ली में, बहादुर शाह जफर रोड जिसके विषय में कल बात हो रही थी, इन सारे स्थानों पे जो प्राइम प्रॉपर्टी है, जो करोड़ों करोड़ की है, उनको ट्रांसफर कर दिया यंग इंडिया में एक परिवार के पास। और यहां ये कह रहे याचना नहीं होगी, रण होगी। वाह, करप्शन भी करेंगे और रण भी करेंगे, दोनों तो नहीं हो सकता है। भ्रष्टाचार और रण ये नहीं हो सकता है, और भ्रष्टाचार और रन आर यू एन यह भी नहीं हो सकता है। भ्रष्टाचार हुआ है तो पकड़े जाएंगे, भ्रष्टाचार हुआ है तो कानून के सामने आपको पेश होना ही पड़ेगा। Congress से सिर्फ इतना कहना है कि ये ड्रामा बंद करिए, अपने आप को कानून के हवाले करिए। बहुत बहुत धन्यवाद।
Sambit, Mohit from Times Now. सवाल Congress ये भी उठा रही है कि कल उनका जो है राष्ट्रव्यापी आंदोलन है महंगाई के खिलाफ, वो प्रधानमंत्री के घर का घेराव भी करना चाह रहे हैं, इसी वजह से उनके ऑफिस पे रेड पड़ी जा रही है, उनके ऑफिस के का, का, कार्यालय के बाहर की सिक्योरिटी बढ़ाई दी जा रही है। ऐसे जो Congress के एलिगेशन सारे की सब कल का जो है राष्ट्रव्यापी विरोध को रोकने के लिए किया जा रहा है, उससे क्या?